Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे rural development चैप्टर में एक नया टॉपिक जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि हमने प्रीवियस वीडियो में काफ़ी कुछ पढ़ लिया था इसके बारे में, आज एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है agricultural marketing system, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो जब भी मैं अगर बात करूं rural development की या कोई भी बात करे, मैं क्या कोई भी बात करे अगर rural development यानी कि गांव में डेवलपमेंट करने की, तो गांव में सबसे ज़्यादा हम जिस ऑक्यूपेशन पर डिपेंड है या भारत में हम अगर किसी ऑक्यूपेशन पर सबसे ज़्यादा डिपेंड है तो वो है हमारा एग्रीकल्चर। और अगर हमने उसे डेवलप नहीं किया तो क्या होगा, रियल मायने में क्या डेवलपमेंट हो पाएगी हमारे देश में? नहीं, क्योंकि हमारी इतनी सारी जनसंख्या किस पर डिपेंड है, एग्रीकल्चर सेक्टर पे। तो हमें सबसे बड़ी जो चीज़ है हमारे लिए काम करने की वो है एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप करने की। तो जब डेवलपमेंट की बात आई गांव में तो देश की सरकार ने सोचा सबसे पहला कदम किसमें उठाना चाहिए, एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए, इसलिए agricultural marketing system आया। अब ये सिस्टम है क्या, स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर चैनल पर पहली बार आए हो, आप सबको पता है मैं क्या बोलने वाली हूँ कि वीडियो को लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, है ना, वही बोलूंगी। और अगर आपको कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पर आप पूछ सकते हो या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू। इंस्टाग्राम पर आईडी क्या है मेरी, Tabitamassey। अब स्टार्ट करते हैं गाइस अपने टॉपिक को जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो सबसे पहले agricultural marketing system होता क्या है। देखो agriculture marketing system guys government ने ये मुहिम स्टार्ट करी थी बेसिकली। क्यों करी थी? देखो हमारे यहाँ पर जो किसान है ना उसको बड़ा लाचार और मजबूर बना दिया जाता था जब वो अपनी फसल को लेके जाता था बेचने के लिए, गेहूं को, चावल को, जो भी चीज़ें हैं गाइस उसे जब वो लेके जाता था बेचने के लिए तो उसको बड़ा लाचार बना दिया जाता था, क्योंकि एक तो इतना सारा सामान ढोके लेके जाना एक वो बड़ा टास्क था। यानी कि एक अगर अगर बंदे ने चलो सामान ढो भी दिया यहाँ पे घोड़ा गाड़ी करके लेके चला भी जाए, फिर वहां पे जाके उसको स्टोर करना, यानी कि स्टोर करने की दिक्कत। फिर वहां पर आते थे बड़े-बड़े लोग जो उनके सामान के रेट्स को इतना डाउन कर देते थे कि अगले बंदे को ये लगता था कि यार ये मैंने मेहनत करी ही क्यों, इतनी क्यों करी मैंने इतनी मेहनत अगर मुझे रेट ही नहीं मिलने थे। तो गाइस देखो मैं सबसे ज़्यादा ये कहती हूँ कि इसमें इतनी मेहनत होती है एग्रीकल्चर सेक्टर में, जो लोग गांव में रहते हैं वो इस चीज़ को जानते हैं, महसूस करते हैं, और हम लोग जो है जो शहरों में रह रहे हैं उनको भी इस चीज़ को समझना चाहिए कि एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। यानी कि धूप में, बारिश में, वो जो काम हम एक ऑफिस एनवायरनमेंट में काम करते हैं और वो एक ऐसे एनवायरनमेंट में काम करते हैं जहाँ पे उन्हें सारी चीज़ें अपने शरीर पर फेस करनी पड़ती है, अपने शरीर पर भुगतनी पड़ती है। तो लाइक बहुत मेहनत का काम है और जब वो मेहनत का काम के पैसे ना मिले तो बड़ा दुख होता है, देखो, है ना। तो अब एक जो किसान इतनी मेहनत करता है, सामान बेचने जाता है तो उसको सामान के रेट नहीं मिलता, उसको स्टोरेज फैसिलिटी नहीं मिलती, उसको ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी नहीं मिलती, मतलब उसको बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। एक तो वो देश के भले के लिए कुछ उगा रहा है और फिर भी उसको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, राइट। अब ये सारी चीजें देखते हुए सरकार ने बोला कि भाई ये सारी चीजें ठीक करना बनता है। तो गवर्नमेंट जो लेके आई वो agricultural marketing system लेके आई। इसमें गवर्नमेंट ने वही कदम उठाए जहां जहां पर हमारे किसानों को दिक्कत हो रही थी। अब कैसी दिक्कत थी, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी नहीं है, प्रोसेसिंग नहीं हो पा रही है प्रोडक्ट की, दूसरा ग्रेडिंग, अगर हमें ग्रेड करना है अपने प्रोडक्ट को, सस्ता चावल महंगा चावल, वो नहीं हो पा रहा। इसके अलावा गाइज वेयर हाउस की हमें ज़रूरत होती है, कोल्ड स्टोरेज, वेयर हाउस आप समझते हो ना गाइज, जहाँ पर सामान को हम स्टोर कर सकते हैं। और कोल्ड स्टोरेज क्या होता है, जहाँ पर आप, जैसे पेरिशेबल गुड्स होते हैं, जैसे फ्रूट्स वगैरह होते हैं, जल्दी खराब हो जाते हैं, तो उनको कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है ताकि वो ज़्यादा समय तक चल सके। अब ये सब फैसिलिटी गवर्नमेंट ने कहा हम देंगे, यानी कि शून्य से लेकर जितने हमारे किसानों को दिक्कतें हैं उनको हम दूर करेंगे, and that is called agriculture marketing system. क्या है? Is a process that involve assembling, storage, processing, transportation, packaging, grading, distribution of different agriculture commodity across the country. तो ये पूरा सिस्टम, ये पूरा प्रोसेस agricultural marketing system कहलाता है, जिसमें शून्य से लेके किसान की दिक्कतों को, जितनी दिक्कतें वो फेस करते हैं, सबको सॉल्व किया जाता है। अब गाइस जब एक किसान एक मंडी में पहुंचता था अपना सामान बेचने के लिए, तो भी उसको बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती थी। सबसे पहला तो भाई एक जो इधर का वो बंदा होता था, कौन होता था, जो मेन लीडर होता था, वो अपने रेट चलाता था। उसके फिर चेले चपाटे होते थे, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ब्रोकर्स कहते हैं, ठीक है, वो लोग अपने रेट्स लगाते थे और एक किसान के रेट को ना इतना डाउन कर देते थे कि बहुत दिक्कत इन लोगों को होती थी। तो इन सारी चीज़ों को सोचते गवर्नमेंट ने कहा कि यार मंडी में बंदा आता है और अपना सामान भी नहीं बेच पाता, ये लोग न, मतलब गलत मशीनें, गलत वेट यूज़ करते हैं, उसके प्रोडक्ट को गलत ठहरा देते हैं। पता है क्या होता था कि जैसे अगर सपोज मैं सामान लेके गई हूँ तो वो मेरे को बोलेंगे अरे आपके चावल तो बड़े घटिया वाले हैं, इसका तो कोई दाम नहीं मिलेगा। बाकी सारे भी उसके सपोर्ट में आ जाते थे, हाँ हाँ कोई नहीं खरीदेगा इससे, कोई नहीं खरीदेगा। ऐसे बेचारा जो किसान होता था वो एक डीमोरलाइज हो जाता था और उसको लगता था कि जितना भी दाम मिल रहा है मैं बेच के निकलूं, क्योंकि घर भी तो जाना है, वहां पे रुकने की भी जगह नहीं है ना, सामान को कहीं रखने की जगह है। बहुत दिक्कत थी सच में। अब इसको दूर करने के लिए गाइस जो एक ट्रेडर्स की अपनी एक एसोसिएशन बनी हुई थी, अपना चलाते थे हुकुम, ब्रोकर्स थे बीच में, उनको सही दाम नहीं मिलता था, उनको वेट मशीन्स जो थी वो गलत वेट मशीन्स पर उनके वेट ज़्यादा सामान तोलते थे लेकिन वेट आता था कम, तो ये सब चीज़ें वहाँ पर होती थी। अब इसको दूर करने के लिए, ये सारी समस्याओं को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने चार स्टेप्स उठाए थे गाइस। कितने? चार स्टेप्स उठाए। पहला बोला रेगुलेटेड मार्केट बनानी चाहिए। रेगुलेटेड मार्केट बोले तो जहां पर प्रॉपर एसोसिएशन हो, जहां पर गवर्नमेंट का कंट्रोल हो, वहां पर वो लोग अपनी जाके सामान बेच सके।
वहाँ पर फेयर प्राइसेस मिल सके, जहाँ पर ब्रोकर्स ना हो, जहाँ पर ये बीच के जो ट्रेडर्स होते हैं वो ना हो, जो उनके दामों को गिरा देते हैं, वो चीज़ ना हो, तो उन्होंने एक रेगुलेटेड मार्केट बनाने को बोला। दूसरा उन्होंने कदम उठाए infrastructure facility, like warehouse बनाओ, रोड बनाओ। यार अगर गांव से बंदा सामान लाने की रोड ही नहीं है तो कैसे ले आएगा, तो रोड्स होनी चाहिए। और इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी यानी कि ट्रक वगैरह होने चाहिए। और क्या होना चाहिए, कोल्ड स्टोरेज, वेयर हाउसेज, ये सारा ग्रेडिंग सिस्टम, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने बोला इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी बनाने की ज़रूरत है। दूसरा कदम उन्होंने ये उठाया। Third guys, cooperative marketing. Cooperative marketing क्या होता है, जिसमें किसान लोग, जैसे अगर कोई एक किसान है, लाइक मैं हूँ, मेरे पास थोड़ा सामान है ना, उसका थोड़ा रेट लगा के मुझे टरका देंगे, ठीक है, आपका अच्छा नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है करके। अब अगर मैं अपना सामान और सब लोगों के साथ इकट्ठा में कर दूं और उसके बाद हम बेचें, तो हमारे सामान के रेट्स भी अच्छे लगेंगे और एक पीछे से दमदार वो होगा कि यार इतने सब लोग मिलकर एक सामान बेच रहे हैं। That is called cooperative market, जिसमें फार्मर्स इकट्ठे होते हैं, अपने सामान को इकट्ठा करते हैं और फिर इकट्ठा उस सामान को बेचा जाता है ताकि उनके सामान के जो रेट्स हैं वो ज़्यादा डाउन ना करे जाए। That is called cooperative marketing. तो ये भी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया कि आप लोग कॉपरेट करके अपना सामान बेचो। जैसे कि आपको अमूल का एग्जाम्पल पता ही है कि घरों घरों से वो दूध इकट्ठा करके एक जगह पर लाके तब वो डिस्पर्स किया जाता है अदर अदर स्टेट्स में। That is called cooperative marketing. Fourth guys, different policy instruments government लेके आई थी, जिसमें सबसे पहला तो आपके आज के डेट में टीवी पर दिखाया जा रहा है MSP, that is called minimum support price. Minimum support price क्या होता है गाइस कि हमारे किसान को होता है कि एटलीस्ट यार मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, मेरा सामान कम से कम इतने दामों पर तो बिके। That is called minimum support price. तो गवर्नमेंट ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस देने को बोला कि ठीक है, आपके सामान के लिए कम से कम इतना तो इससे कम पे नहीं जाएगा, कम से कम इतना तो आपको मिलना ही चाहिए। लाइक जैसे कि दस रुपये है तो दस रुपये तो आपको मिलेंगे मिलेंगे, नौ रुपये पे आपको बेचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका कहीं सामान नहीं बिकता तो आप हमारे पास आके दस रुपये में बेच सकते हो। That is called minimum support price. तो गवर्नमेंट ने एक फैसिलिटी स्टार्ट करी मिनिमम सपोर्ट प्राइस की। दूसरा बफर स्टॉक। बफर स्टॉक क्या होता है गाइस, हमारे यहाँ पे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो भी किसानों का सामान होता है उसको नहीं बिकता उन लोगों का, तो वो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया खरीद लेता है ताकि वो उसे स्टोर करके रख सके। और जब जिस समय पर यहाँ पर सूखा पड़ता है या बाढ़ आ जाती है, स्टॉक नहीं होता, तो गवर्नमेंट अपने खजानों से उन चीज़ों को निकाल कर स्टेट को देती है। That is called buffer stock. Third है guys PDS, that is public distribution system. ये आप सबको पता है, राशन सिस्टम आपने देखा होगा, राशन कार्ड बनते हैं ये और दुकानों पर राशन बंटता है। तो वहाँ पर क्या होता है कि गवर्नमेंट चीज़ें खरीद लेती है किसानों से और फिर उनको एज अ राशन सिस्टम लोगों को दिया जाता है बहुत कम रेट पर या फिर फ्री ऑफ कॉस्ट, जिनके कार्ड्स बने होते हैं वो राशन के। That is called public distribution system. तो गवर्नमेंट ने बहुत सारी पॉलिसीज़ निकाली और मेनली जो हमारे किसानों को दिक्कत थी उसको दूर करने के लिए काम किए कि भाई इनको जो मेन दिक्कत है हमारे किसानों को उसको दूर किया जा सके।
तो ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट ने स्टार्ट करी। इसके अलावा और दो चीज़ें गाइज हमारे यहाँ पर आई थी। लाइक पहली चीज़ तो आई थी जैसे फार्मर्स की मंडीज़ वगैरह बना दी गई थी, जैसे कि अपनी मंडी इन पंजाब, ये सब चीज़ें बनाई गई कि भाई वहाँ पर फार्मर्स डायरेक्टली जाके अपना सामान खोल के किसको बेच सकते हैं, कस्टमर को। यानी कि जो लिंक था बीच के ब्रोकर्स वगैरह का, ट्रेडर्स का, उनको हटा दिया। आप जाओ अपनी मंडी में अपना सामान लेके जाओ और वहाँ पर कंज्यूमर्स आएंगे और आप बेचो, ठीक है। तो फार्मर्स की मंडी बना दी गई। दूसरा, उनको ऑप्शंस दिए गए कि आप अदर जो कंपनीज है, एमएनसी वगैरह, अब मेरे को हंसी क्यों आ रही है गाइस अभी बताऊंगी, एमएनसी वगैरह उससे डायरेक्ट फार्मर्स का लिंक करा दिया गया। आज की डेट में आपके सामने बहुत बड़ा एग्जाम्पल है बासमती राइस चावल का। देखो बासमती की कितनी सारी वैरायटीज़ है, है ना, राइस की, टोटा चावल, ये चावल, वो चावल, सौ साल पुराना चावल, ये सब क्या है कि वो लोग किसान से डायरेक्ट टाई अप कर लेते हैं और किसान को बोला जाता है कि आप हमारे लिए ही चावल उगाओगे, आप किसी और को नहीं बेचोगे, आपका हमारे के साथ कॉन्ट्रैक्ट है और आप हमें ही बेचोगे। फिर किसान वही चीज़ उगाता है और वो कंपनियां जाती हैं, फिर उनको पैकेजिंग करती हैं, ये सब करती हैं और फिर हमारे पास वो सौ साल पुराना चावल आता है, जो कि कहने की बात है सौ साल पुराना चावल, ऐसा मुझे तो लगता नहीं कि सौ साल तक वो चावल को स्टोर करके फिर हमें देते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। और आज की डेट में जो विरोध हो रहा है आप सबको पता है, वो इसी चीज़ को लेके विरोध हो रहा है कि कंपनीज को डायरेक्टली हमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मर्स को ना दे, फार्मर्स इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा कि कंपनी बहुत महंगे दामों से, मतलब सस्ते दामों से किसानों से उठाएंगी और महंगे दामों पर कंज्यूमर्स को देंगे, जो कि आज की डेट में हम सब अपने आसपास देख रहे हैं कि रेट्स किस तरीके से कंपनी अपनी मनमानी कर रही है, राइट। तो ये सारे सिस्टम गवर्नमेंट लेके आई है, जो कि मे बी गवर्नमेंट के नज़रिए से ये बेहतरी के लिए है, लेकिन किसानों के नज़रिए से बेहतरी नहीं है इस चीज़ में, क्योंकि कंपनी कहीं ना कहीं अपनी मनमानी करती है, राइट। तो गाइज ये था agricultural marketing system, जिसमें गवर्नमेंट ने कोशिश करी किसानों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की। अपने व्यूज़ ज़रूर मेरे साथ शेयर करना कि आपको लगता है कि किसानों की प्रॉब्लम सॉल्व हो पाई इस चीज़ से, तो व्यूज़ में ज़रूर गाइस कमेंट में शेयर करना कि कितना आपको लगता है, अगर आप लोग गांव में रहते हो तो कितना आपको लगता है कि किसान खुश हैं, क्या उनको ये ये फैसिलिटी सच में मिल भी रही है या नहीं मिल रही। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना। Thank you.